Hello friends, welcome back to my YouTube channel AffinityBull, money simplify life and we simplify trading. आज की इस वीडियो में हम कल के लिए मार्केट को एनालाइज करने वाले हैं। कल सेवेंटीथ ऑफ फरवरी है, कल एक नया वीक लग रहा है ऑप्शन ट्रेडिंग के पर्पज से। तो हम ये देखेंगे कल कौन से इंपॉर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल हो सकते हैं और आज की एक्सपायरी को भी हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं कि कैसे आप कॉल और पुट के चार्ट को देख के भी ट्रेड कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। और अगर अभी तक आपने मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please subscribe the channel, like button ज़रूर दबाएं और उसी के साथ नोटिफिकेशन बेल इसलिए प्रेस करें ताकि जब भी नेक्स्ट वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिलते रहे। तो अब बिना किसी देरी के हम Nifty और Banknifty के चार्ट पे चलते हैं और देखते हैं किस तरह का पैटर्न बना हुआ है, आने वाले दिनों में किस तरह का मूवमेंट आ सकता है, बाजार या ऊपर जाएगा नीचे जाएगा, इन्हीं सारी चीज़ों के बारे में हम डिस्कस करेंगे। Nifty और Banknifty के चार्ट पे जाने से पहले मैं आपको बता दूं, एक हमारा फ्री टेलीग्राम चैनल है AffinityBull Nifty किंग के नाम से, जो कि एक लर्निंग और ट्रेडिंग पर्पज से बहुत ही अच्छा चैनल है, आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। तो मैं आप उसमें आपको दिखा दूं, आज एक्सपायरी था तो आप देख सकते हैं कि किस तरह के मैसेज प्री मार्केट में और पोस्ट मार्केट में लेवल्स भी दिए जाते हैं। आप ये देख सकते हैं कि इसमें बताया गया था नौ बजकर पंद्रह मिनट पे ही Nifty pre market settle at eighteen zero nine four, market gap up open हो रहा है। इन Banknifty बयालीस हज़ार पे ओआई बहुत बड़ा था, तो जब लॉन्ग ट्रेड करने से पहले एक पॉजिटिव कंफर्मेशन लेना था, ये पहले एक बता दिया गया था कि क्या एडवाइजरी है कि ऊपर मार्केट नहीं जा सकता। उसके बाद देखिए नौ बजकर उन्नीस मिनट पे एक अट्ठारह हज़ार डेढ़ सौ का पुट बोला गया था Nifty में, जिसकी बाइंग थी अबव सेवेंटी एट, लेकिन हमारी बाइंग ट्रिगर नहीं हुई थी, ठीक है ना, हमारी बाइंग ट्रिगर नहीं हुई थी। पहले मार्केट थोड़ी देर के लिए ऊपर गया था, उसके बाद देखिए बाइंग ट्रिगर कहाँ पे हुई है मैं आपको बता दूं इसकी, आ, ये देखिए बाय अबव फिफ्टी एट, नौ बजकर अड़तालीस मिनट के बाद हमारी इसमें बाइंग ट्रिगर हुई है, फिर सिक्सटी फोर का हाई लगा, ठीक है। उसके बाद इसमें जो एटी एट का आपका, ये तकरीबन शायद अभी बंद भी हुआ है वन वन फोर पे, तो इसमें काफ़ी अच्छा आज टारगेट लोगों ने लिया है। तो इस तरह का ट्रेड दिया जाता है। उसके बाद मार्केट के एंड के आवर्स में एक जैकपॉट कॉल दिया गया था, एटीन हंड्रेड का कॉल दिया गया था, जिसकी बाइंग थी टेन रुपीज़ की और जिसमें पंद्रह का हाई। आप आप ये सोचेंगे कि ये पाँच रुपये का हाई लगा, पाँच रुपये का मैटर नहीं है। आप ये देखिए अगर दस रुपये पे आपने कोई चीज़ खरीदी है वो पंद्रह होगी, यानी फिफ्टी परसेंट का आर ओ आई। तो ये डिपेंड करता है। आप ये मत सोचिए कि दस रुपये की चीज़ें सौ हो जाएगी, अगर वो दस से पंद्रह हो रही है तो अगर आपने यहाँ हज़ार क्वान्टिटी भी लिया है तो आपके लाइक फाइव थाउजेंड का प्रॉफिट हो गया, यानी टेन थाउजेंड लगा के आपका फाइव थाउजेंड का प्रॉफिट हो रहा है। तो इस तरह से ऑप्शन ट्रेडिंग को समझना बहुत ज़रूरी है। तो आई रिक्वेस्ट यू ऑल, जो जो ये वीडियो देख रहे हैं इस चैनल को ज्वाइन करें, बहुत ही एक्यूरेट और बहुत ही हाईली रिसर्च कॉल दिया जाता है। अब देख लेते हैं Nifty और Banknifty के चार्ट पे बेसिकली किस तरह का पैटर्न बना हुआ है और आने वाले दिनों में क्या हो सकता है। ये Nifty का चार्ट मैंने ऑलरेडी लगा के रखा हुआ है, ठीक है। कुछ लेवल्स हैं, अभी मार्केट इस लेग में ऊपर गया हुआ है, तो कल भी अगर कल का मेरा आपने वीडियो देखा होगा, कुछ इंपॉर्टेंट मैंने सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल बताए थे। अगर आपको आपने वीडियो देखा होगा, जाहिर लाइक उन लेवल्स पे मार्केट ने आज बहुत अच्छा काम किया है, ठीक है। अभी मार्केट का कुछ इस तरह का पैटर्न बना हुआ है, ठीक है। हम इसको एक घंटे के चार्ट पे कर लेते हैं, ठीक है, ताकि एक घंटे का चार्ट अगर आप इंट्राडे कर रहे हैं ना, ठीक है, तो एक घंटे के चार्ट पे आप आप अपनी analysis करिए तो काफ़ी मदद मिलती है आपको। लाइक वो बहुत अच्छा से डिफाइन कर सकता है, क्योंकि ऑप्शन बायर के लिए क्या है, कम पॉइंट लाइक तीस चालीस, अगर Nifty की बात करें तीस चालीस पचास पॉइंट बहुत होता है, ठीक है ना। तो अब देख लेते हैं Nifty में क्या इंपॉर्टेंट चीज़ है। पहली चीज़ ये वाला ईएमए बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपका 50 डे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज चल रहा है Nifty के लिए, ठीक है। अभी मार्केट कहीं ना कहीं उसके ऊपर है, इस लेवल के मार्केट ऊपर है, यानी ये ये एक सपोर्ट है, बहुत तगड़ा सपोर्ट है, क्योंकि ये वाले कैंडल के अगर आप कैंडल की साइकोलॉजी को समझते हैं तो ये बहुत बड़ा एक जिसे कहते हैं कि एक बुलिश कैंडल है, ठीक है। इसको एज अ मारूबूजो भी हम कंसीडर कर सकते हैं, हालांकि छोटे छोटे विक हैं, बॉटम भी अब में, लेकिन सॉलिड बॉडी काफ़ी है। तो अगर इस लेवल को आप देखेंगे तो ये कैंडल की 60% से नीचे का ही लेवल है, ठीक है ना। तो ये जो ये जो लेवल है ना, ये बहुत तगड़ा सपोर्ट है Nifty के लिए। आने वाले दिनों में ये बहुत तगड़ा सपोर्ट एक बना हुआ है, जो कि है, आप इसको मान के चलिए सत्रह हज़ार नौ सौ साठ से, ठीक है, सत्रह हज़ार नौ सौ पचास, ठीक है। ये एक रेंज है जो कि एक सपोर्ट का काम करेगी आने वाले दिनों में Nifty के लिए। ये इतनी आसानी से ये लेवल ब्रेक नहीं होगा, ठीक है। ये सपोर्ट बन गया है आने वाले वीक के लिए कि Nifty अगर इसके नीचे आती है तभी पुट हमें लेना है, अदरवाइज हमें पुट की तरफ नेक्स्ट वीक में नहीं जाना है। अब कल क्या हो सकता है, कल बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है, ठीक है। बहुत ही सिंपल मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। आपको कॉल पे कब बैठना है, जब आपको 18,050 के ऊपर मार्केट मिलेगा ना, 18,050 बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है। अगर मार्केट 18,050 के ऊपर मिलेगा तो आपको कॉल बाय करना है और आपको टारगेट क्या रखना है, 18,050 के ऊपर सेम टारगेट यही 18,120 के आसपास आपने अपना टारगेट बुक करना है, ठीक है। 18,050 के ऊपर अगर आपको Nifty मिलती है, ठीक है, तब आप एक काम क्या कर सकते हैं, तब आप कॉल में बैठ सकते हैं, ठीक है, कॉल में बैठ सकते हैं। और किस टारगेट के लिए बैठ सकते हैं, इस टारगेट के लिए, यही टारगेट है और यही Nifty के लिए रेजिस्टेंस बनेगा कल के लिए, ठीक है। कल जनरली एक जिसे कहते हैं मोमेंट कम होता है, क्योंकि नई पोजीशंस बनती हैं, जो भी सेलर और बायर होते हैं कहीं ना कहीं मार्केट की डायरेक्शन को देखते हुए अपनी पोजीशन को क्रिएट करते हैं, ठीक है। अब <clears throat> ये तो हुआ कि किस सिनेरियो में आप बाय कर सकते हैं। अभी मार्केट ने क्लोजिंग कहाँ दे रखी है, अभी मार्केट ने क्लोजिंग दे रखी है एटीन जीरो वन फाइव पे। अगर कल मार्केट गैप अप होता है, ठीक है, गैप अप होता है और इस लेवल को क्रॉस करता है, तब हो सकता है कि हमें कॉल साइड एक मूवमेंट देखने को मिल जाए, ठीक है, कॉल साइड एक मूवमेंट देखने को मिल जाए। अगर मार्केट इसी ट्रेंड को फॉलो करते हुए गैप अप ओपनिंग देता है, सॉरी गैप डाउन ओपनिंग देगा, तो क्या कर सकते हैं आप? जैसा कि ये सपोर्ट बैठा हुआ है, अगर लेट से मार्केट ने गैप डाउन ओपनिंग भी दिया, 30 40 50 पॉइंट का भी दिया, तो कहीं ना कहीं मार्केट इस, इस रेंज के आसपास खुलेगा, ठीक है, इस रेंज के आसपास खुल जाएगा। तो आपको ब्लाइंडली पुट साइड नहीं लेना है, क्योंकि आपको मैंने बताया है कि ये वाला जो लेवल है ना, ये बहुत तगड़ा सपोर्ट है मार्केट का, ये वाला जो लेवल है ये बहुत तगड़ा सपोर्ट है। तो आप यहाँ पे भी कॉल साइड बाय कर सकते हैं एक बुलिश कंफर्मेशन के साथ। अब बुलिश कंफर्मेशन क्या है, आपको पाँच मिनट का या पंद्रह मिनट का चार्ट लगाना है। अगर आपको मार्केट कल गैप डाउन ओपन होता है और मार्केट सत्रह हज़ार नौ सौ पचास, नौ सौ चालीस के आसपास दिखता है और वहां पे पांच मिनट या पंद्रह मिनट पे एक बुलिश कैंडल फॉर्मेशन या कोई भी बुलिश कैंडलस्टिक पैटर्न दिखता है, चाहे वो आपका बुलिश इनगल्फ हो सकता है, ठीक है, या आपका बुलिश पियर्सिंग हो सकता है, या आपका एक पिन बार हो सकता है, या एक आपका हैमर हो सकता है। ये इस तरह की अगर आपको कंफर्मेशन मिलती है इस सपोर्ट के पास, तो आप एक छोटे एसएल, और एसएल बहुत इंपॉर्टेंट है, आप छोटे एसएल के साथ क्या कर सकते हैं, आप कॉल में एंट्री ले सकते हैं, ठीक है। और अगर आप ऑप्शन बायर हैं तो एक चीज ध्यान रखिए, या तो आप इन द मनी या एटीएम कॉल में ही ट्रेड किया करिए, ओटीएम ट्रेड मत किया करिए, क्योंकि ओटीएम में मोमेंटम में भी इतना पैसा नहीं बनेगा, ठीक है, और उसमें डिके का फैक्टर भी रहता है, इसलिए वो अवॉइड किया, ऑप्शन बायर को ये ओटीएम हमेशा अवॉइड करना चाहिए। तो आपके लिए इन द मनी या एट द मनी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो अगर गैप अप ओपन होता है तो कॉल है, अगर गैप डाउन होता है तब भी कॉल है, लेकिन मार्केट को एक बुलिश कंफर्मेशन देने उसका वेट करना। अगर मार्केट ये लेवल ब्रेक करता है, अगर 17,910 के आसपास आ जाता है, आपको कुछ नहीं करना, आपको पुट ही बाय करना है। आप मार्केट में फिर हो सकता है कल एक शार्प सेलिंग आपको देखने को मिले, ठीक है। फिर मार्केट में आप ये टारगेट, ये एक और पॉजिटिव जोन बना हुआ है, ये सपोर्ट बना हुआ है, ये है 17,870 से 17,880 का, ठीक है, ये भी सपोर्ट है, ठीक है। अब थोड़ा सा क्लियर हम लिख लेते हैं। तो ये एक मेजर सपोर्ट हो गया आपका 17,000 मान के चलिए 950 का, और ये पहला सपोर्ट होगा। और सेकंड सपोर्ट आपका मार्केट दे रही है वो 17,880 के आसपास है। और आपको कॉल कब बाय करना है ये भी आप ये लेवल मार्क करके रखिए, यानी कल 18,050 का भी लेवल इंपॉर्टेंट होगा, मार्केट इसके ऊपर जाएगा, आपको कॉल बाय करना है। तो किस टारगेट के लिए, ये रेजिस्टेंस है आपका 18,120 के आसपास। ये आपके Nifty के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल मैंने आपको कल की मार्केट के लिए बता दिए।
और एक बार आज देख लेते हैं कि कॉल और पुट के चार्ट को देख के, जैसा कि मेरी सारी वीडियो में देखेंगे कि कॉल और पुट के चार्ट को देख के आप कैसे ट्रेड कर सकते थे। आज आज एक्सपायरी था, ठीक है, आज एक्सपायरी था और मार्केट ने आज जो क्लोजिंग दिया है वो अट्ठारह हज़ार पंद्रह यानी अट्ठारह हज़ार के ऊपर ही क्लोजिंग दिया है। तो एक्सपायरी को देखते हुए हम कॉल और पुट के चार्ट को देखते हुए कैसे ट्रेड कर सकते थे उसको थोड़ा सा हम देख लेते हैं इस वीडियो में। ओके ओके मैंने ऑलरेडी आप लोगों के लिए चार्ट लगा रखा है, ठीक है। थोड़ा सा हम इसका कलर चेंज कर लेते हैं। ओके, अगर आप कॉल और पुट के चार्ट को इम्पोर्टेंस देते हैं तो सबसे पहले इम्पोर्टेंट होता है कि आप कौन सी स्ट्राइक सेलेक्ट कर रहे हैं। तो सबसे पहले इम्पोर्टेंट हो जाता है कि स्ट्राइक प्राइस का सिलेक्शन। तो जैसा कि आज कॉल के लिए मैंने 18,050 की कॉल ले रखी है, ठीक है, 18,050 की कॉल ले रखी है और पुट साइड मैंने, आप देख पा रहे होंगे, 18,150 का पुट मैंने लिया हुआ है, ठीक है, 150 का पुट लिया हुआ है। अब देखिए मॉर्निंग में हुआ क्या है, बहुत सिंपल चीज़ है। मॉर्निंग में हुआ क्या है, मॉर्निंग में देखिए कैंडल फॉर्मेशन देखिए, ये विक बन रहा है, ठीक है, फिर मार्केट ऊपर गया है, फिर मार्केट में कहीं ना कहीं ये ये जो विक का ऊपर की साइड फॉर्मेशन और इस तरह का पैटर्न बनना ना, ये, ये दिखाता है कि अब यहाँ पे लाइक इतना ज़्यादा मूवमेंट नहीं है। फिर देखिए मार्केट ने यहाँ से एक बड़ा, ये कॉल का चार्ट है, ठीक है, 18,050 की कॉल का चार्ट है, ठीक है। अगर आप मेरा टेलीग्राम देखेंगे, टेलीग्राम पे हमने जो दिया था वो पुट साइड हम बैठ रहे थे, पुट साइड कहाँ पे दिया था, यहाँ पे देखिए ये फिफ्टी, मैं आपको बताऊंगा क्यों दिया था, 58 की बाइंग दी थी और मार्केट का जो पहला हमने टारगेट लिया था वो तकरीबन 70 के आसपास लिया था। अगेन मार्केट ये रेड वाला देखना है, रेड के ऊपर आया है, फिर यहाँ से ये 50 से ये गया है आपका 100 के आसपास, मतलब कैपिटल डबल। तो काफी कंसेप्ट है इसमें भी। फिर देखिए मार्केट ने जब फॉल किया यहाँ से, देखिए फिर इस येलो ईएमए के पास आया, येलो ईएमए के पास आया। आपको हर टाइम ट्रेड नहीं मिलेगा, आप ये मान के चलिए अगर 9:15 से आप ट्रेड कर रहे हैं 3:30 तक, तो इस इन 6 घंटों में ना आपको आप कितने टाइम ट्रेड में बैठना चाहते हैं, ज्यादा से ज्यादा 15 से 15 मिनट से आधा घंटा। इसी यही एक ऑप्शन बायर के लिए यही होता है कि इतने ही टाइम ट्रेड करे और प्रॉफिट लेके निकले। अपॉर्चुनिटी का इंतजार करना चाहिए। देखिए जो आपके लिए बेस्ट सेटअप काम करता है ना उसका इंतजार करिए। देखिए मार्केट पहले कॉल का ऊपर गया फिर नीचे गिर रहा है, मेरे को पता है ये येलो ईएमए मेरे लिए बहुत वर्क करता है। यहाँ पे देखिए प्राइस आया, प्राइस यहाँ से फिर ऊपर गया है और मेरे को पता है इस रेड पे मेरे को बुक कर लेना है। अब ये देखिए यहाँ पे प्राइस जो था, अगर आप नोट, यहाँ पे प्राइस आप जाके चेक भी कर सकते हैं, 18,050 की कॉल, यहाँ पे प्राइस था थर्टी रुपीज का, ठीक है।
और यहाँ पे जो प्राइस था वो सिक्सटी रुपीज का। अगर यहाँ पे भी आपने बाय किया है, अगर आपको लगता यहाँ पे आपने बाय किया, लेट से आपने फिफ्टी थाउजेंड रुपीज से यहाँ पे बाय कर लिया ये, और ये देखिए यहाँ पे कैपिटल डबल थर्टी रुपीज से सिक्सटी हो गया, तो आपको यही तो चाहिए। आप आपको नहीं पता कि मार्केट कैसे जा सकता है, लेकिन हाँ मार्केट में कुछ पॉइंट ऐसे बनेंगे जहां पे आपको अपने सेटअप के साथ एंट्री लेनी है, ठीक है। और मैं आपको एक और चीज दिखा दूं अभी, ओके, अब देखिए पुट, पुट ने क्या बताया था, तो बहुत सारे पॉइंट ऐसे बनते हैं। ये देखिए यहाँ पे अगर आप पुट का भी चार्ट देखेंगे ना, अब देखिए ये येलो ईएमए चल रहा है, ठीक है, ये ईएमए है, मार्केट पुट का ऊपर गया है यहाँ पे, मेरे को पता है ये यहाँ से रेजिस्टेंस लेगा, ठीक है, मेरे को इतना ही तो मूव चाहिए, बस मेरे को इतना ही मूव चाहिए। वो भी Nifty में क्या है, बीस से तीस पॉइंट चालीस पॉइंट का मूव आ जाए वही आपके लिए बहुत है। ऑप्शन बायर को और क्या चाहिए। अगर मान लीजिए आप हजार क्वांटिटी में भी कॉल बाय, कोई भी बाय करते हैं, उसमें आपको बीस तीस पॉइंट मिल रहा है तो आपका बीस तीस हजार रुपए होता है, बहुत होता है, ठीक है। अगर सौ, अगर बाई चांस सौ क्वांटिटी भी है उस पर आपने बीस पॉइंट ले लिए तो वो दो हजार रुपए होते हैं पर डे के, ठीक है। तो आपको कुछ चीज ऐसी फाइंड आउट करनी पड़ेगी जो आपके लिए बेस्ट वर्क करे। और ऑप्शन में मैं आपको एक और चीज बता देता हूं, ज्यादा ट्रेड करना हमेशा लॉस को बढ़ाएगा। ज्यादा ट्रेड अगर आप करोगे आपका लॉस ही होगा। आपको एक दो सेटअप के लिए वेट करना है, बस एक दो सेटअप ऐसे स्ट्रांग बने कि वहां पे आपको पैसा देंगे ही देंगे। तो ऐसे सेटअप आपको ढूंढने पड़ेंगे। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सेटअप है लाइक कॉल और पुट के चार्ट का। आप एक बार इस पे प्रैक्टिस करने स्टार्ट करिए, डेफिनेटली आपको प्रॉफिट होना स्टार्ट हो जाएगा अगर आप ऑप्शन बाइंग से पैसा बनाना चाहते हैं। तो हमने Nifty भी डिस्कस कर लिया, अब थोड़ा सा हम बैंक Nifty को भी देख लेते हैं कि कल बैंक Nifty में क्या हो सकता है। कल हम बैंक Nifty के बारे में भी हम थोड़ी चीज़ देख लेते हैं, बैंक Nifty में क्या हो सकता है। Bank Nifty okay okay okay, मैं एक बार ये एक चीज़ मैंने लगा के ऑलरेडी रखी हुई है, ये हटा देते हैं हम, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ लगा के रखी हुई है इसमें, यह मैं अभी बताऊंगा क्यों लगाई थी, ठीक है। ओके, अब हम देख लेते हैं, एक घंटे के चार्ट पे चलते हैं। ओके, एक घंटे के हम चार्ट पे आए, ये देखिए, अगर आपने मेरा कल वाला वीडियो देखा होगा ना, आप एक बार देखिएगा ज़रूर, अगर आपने नहीं देखा है तो, ठीक है। कल मैंने एक, एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ बताई थी कि ये 50 डे मूविंग एवरेज चल रहा है, एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज चल रहा है 50 डे का। अगर मार्केट गैप अप भी खुलेगा और बयालीस हजार का, बयालीस हजार के लेवल पे बहुत बड़ा ओआई था, ठीक है। तो मार्केट क्या था, अगर इसके ऊपर भी खुलता है तो आपको वेट करना है। उसके बाद देखिए मार्केट यहाँ से कंटिन्यूएशन में फॉल ही आया है, अगर आपने मेरी वीडियो देखी होगी तो वो कल ही मैंने ये बता दिया था। अब ये देखिए एक बहुत चीज़ इसमें मैंने एक चीज़ डिस्कस करी थी, ये देखिए ब्रेक किया और मार्क ये वाला जो लेवल था ना इकतालीस हज़ार सात सौ का, ये अब सपोर्ट की तरह काम कर रहा था। यहाँ से फिर मार्केट ऊपर गया है और इसी ईएमए का रीटेस्ट करके इसने ये लेवल को ब्रेक कर दिया है, फिर वो मार्केट नीचे आ गया, ठीक है, ये मार्केट फिर नीचे आ गया। अब आप कर क्या सकते हैं, ठीक है, अगर कल Nifty में अगर आपको काम करना है तो मैं आपको बता देता हूँ। अभी Nifty कहाँ पे क्लोजिंग कहाँ पे दी हुई है, Nifty ने इकतालीस हजार पाँच सौ चौवन के आसपास मार्केट ने क्लोजिंग दिया हुआ। अगर मार्केट थोड़ा सा गैप अप खुलेगा तो एक तो ये वाला जो लेवल है ना इकतालीस हजार, अगर मार्केट इकतालीस हजार साढ़े चार सौ को लेवल को ब्रेक करेगी ना तो आपको पुट में एंट्री करनी है। इकतालीस हजार साढ़े चार सौ का लेवल अगर bank Nifty के लिए ब्रेक होगा, ठीक है, तो आपको पुट में एंट्री करनी है। अगर और कॉल में ये एक तरह का सपोर्ट है इकतालीस हजार साढ़े चार सौ का, अगर मार्केट कहीं ना कहीं एक गैप अप ओपन होता है और जब तक मार्केट इकतालीस हजार सात सौ के लेवल को क्रॉस नहीं करेगा तब तक आपको कॉल में कल एंट्री नहीं लेनी है और आपका सेम टारगेट वही होगा इकतालीस हजार साढ़े आठ सौ, जो कि ये ईएमए चल रहा है, ये वाला ईएमए जो चल रहा है, ठीक है। तो कॉल में एंट्री कब है, इकतालीस हजार सात सौ का लेवल क्रॉस होगा तब हम bank Nifty में कॉल साइड बैठेंगे जब गैप अप ओपन हो रहा है। अगर गैप डाउन ओपन होगा तो या तो आप इस सपोर्ट पे एक छोटे एसएल के साथ कॉल में एंट्री ले सकते हैं एक बुलिश कंफर्मेशन के साथ, या अगर ये लेवल ब्रेक होता है तो आपको पुट में एंट्री लेनी है। बहुत सिंपल सा स्ट्रेटजी है कल bank Nifty के लिए, ठीक है। अब इसकी जो इंपॉर्टेंट चीज थी मैं आपको बता देता हूँ। हम इसके लिए डेली के चार्ट पे चलते हैं और डेली के चार्ट पे एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको बताना चाहता हूँ। ओके, एक फिबोनाची रिट्रेसमेंट बहुत अच्छे से काम करता है। ओके, मैंने क्यों बोला था इकतालीस हजार आपको उसके लेवल, अब ये देखेंगे ये जो पॉइंट सिक्स का जो ये होता है ना फिबोनाची में, ये इकतालीस हजार छह सौ अट्ठासी पे है, यानी इकतालीस हजार छह सौ अट्ठासी पे फिबोनाची रिट्रेसमेंट का पॉइंट सिक्स यानी सिक्सटी परसेंट का लेवल बैठा हुआ है। तो कहने का क्या मतलब है, अगर मार्केट इसके ऊपर सस्टेन करेगा तो हम रिवर्सल देख सकते हैं। अभी क्या है मार्केट ये इस तरह से, ये एक हाई था, ये एक लो था, फिर मार्केट ऊपर जाने लगा है, ठीक है। अब क्या है, अगर मार्केट इसी ट्रेंड को फॉलो करना है तो उसको ये लेवल ब्रेक करना पड़ेगा, यानी इकतालीस हजार सात सौ के लेवल को ब्रेक करना पड़ेगा, तभी मार्केट इस ट्रेंड में आगे बढ़ेगा। अभी क्या है, मार्केट उसके नीचे क्लोजिंग दे रखा है, हो सकता है मार्केट अब आने वाले दिनों में, अभी मार्केट बुलिश नहीं है, आप ये मान के चलिएगा, मार्केट हो सकता है ये एक लेग लगा, एक ये, और आने वाले दिनों में मार्केट और गिर सकता है, कुछ न्यूज आ सकता है। अभी देखो चार्ट वही बता रहा है, मैं आपको बताऊं चार्ट अभी क्या बता रहा है, बहुत क्लियर इंडिकेशन दे रहा है। अगर कल मार, अगर आने वाले दिनों में मार्केट इकतालीस हजार सात सौ का लेवल क्रॉस करेगी तब मार्केट पॉजिटिव है bank Nifty के लिए भी, ठीक है।
अगर मार्केट ये लेवल क्रॉस नहीं करती है और कल भी एक रेड कैंडल बनता है और मार्केट कहीं ना कहीं क्लोजिंग देता है, अगर कल बड़ी रेड कैंडल बनी और क्लोजिंग मिली तो आप मान के चलिएगा ये ये और कहीं ना कहीं मार्केट आने वाले दिनों में काफ़ी ज़्यादा नीचे जाने वाला है, ठीक है। अगर ऐसा कुछ होता है तो चार्ट तो अभी वही बता रहा है, अगर मार्केट इकतालीस हज़ार सात सौ के ऊपर सस्टेन करेगा bank Nifty का तब मार्केट ऊपर जाएगा। अदरवाइज क्या हो सकता है, मार्केट अगर कल रेड कैंडल बना एक, ठीक है, कल अगर एक बड़ी रेड कैंडल बन गई तो आप मान के चलिए आने वाले दिनों में मार्केट बहुत तेजी से फॉल करेगा और मार्केट इस लेग को कंप्लीट करेगा, इस पैटर्न को, ठीक है। तो कल इकतालीस हज़ार सात सौ का लेवल काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो उस तरह से ट्रेड करिए, ठीक है। अगर आप intraday ट्रेडर हैं तो कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं होती है, क्योंकि इंट्राडे में हमें सेम डे में लॉस या प्रॉफिट जो भी है वही बुक करना होता है। लेकिन कल एक इंपॉर्टेंट दिन है कि कल कैंडल कैसा बन रहा है, कल कैंडल का फॉर्मेशन ये डिसाइड करेगा कि मार्केट आने वाले दिनों में ऊपर जाने वाला है नीचे जाने वाला है। अगर आपको मेरी analysis, मेरा रिसर्च अच्छा लगता है तो इस वीडियो को डेफिनेटली लाइक करें। अपना टाइम देने के लिए इस वीडियो पे थैंक यू सो मच. इसी तरह हमारे इस चैनल को प्यार देते रहें। Thank you guys.